मेरा नाम Lakshay Arora है, मुझे सात साल का एक्सपीरियंस है स्टॉक मार्केट में। स्टॉक मार्केट एग्जैक्टली होता क्या है, मैं वही चीज़ आपको शुरुआत से समझाना चाहता हूँ। स्टॉक मार्केट एक शेयर होता है जिसके अंदर शेयर ट्रेडिंग होती है। जैसे आपने एक स्टॉक खरीदा, बेचा, उसको एग्जैक्टली हम जो प्रिडिक्ट करते हैं उसके जो प्राइजेज हैं वो किस तरीके से सेट होते हैं डिमांड सप्लाई से। अगर किसी चीज़, किसी शेयर की डिमांड ज़्यादा है तो ऑटोमेटिकली उसका प्राइसेस बढ़ते जाते हैं, और अगर किसी चीज़ की सप्लाई ज़्यादा है तो उसके प्राइसेस घटते जाते हैं। ये होता कैसे है? स्टॉक मार्केट में आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं? सबसे पहले तो आपको डीमैट अकाउंट खुलवाना पड़ेगा। तो डीमैट का क्या प्रोसीजर आता है? आपको एक या तो आप बैंक की बैंक से खुलवा सकते हैं या फिर ब्रोकिंग हाउसेज होते हैं। तो बैंकिंग में क्या होता है, अगर आपका जैसे कोटक बैंक में है तो कोटक सिक्योरिटीज होती है, उसके थ्रू भी खुलवा सकते हैं। और अगर आप ब्रोकिंग फर्म के साथ खुलवाना चाहते हैं तो बहुत सारी ब्रोकिंग फर्म्स है, जैसे चॉइस ब्रोकिंग है, जैसे आपकी एंजल ब्रोकिंग है, तो बहुत सारी ब्रो, ब्रोकिंग फर्म्स होती है। तो अगर ब्रोकिंग फर्म्स के आप थ्रू खुलवाते हैं तो आपको एक तरीके से ये फ़ायदा रहता है कि आपको जो ब्रोकरेज होती है वो कंपैरेटिवली बैंक से कम मिलती है। तो उसको, उसका प्रोसीजर क्या होता है, आपको एक सेबी से रजिस्टर होना होता है, आपको लिखवाना पड़ता है, आपकी वेरिफिकेशन होती है, आपको पैन कार्ड की, आधार कार्ड की, photos वगैरह की सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है एक डीमैट अकाउंट खुलवाने के लिए। तो आपका जो डीमैट होता है वो बैंक के साथ थ्रू लिंक हो जाता है, ताकि आपको जो कैश है वो कैसे ट्रांजैक्शन करके एक डीमैट में डाल के आप शेयर परचेज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपको शेयर कोई भी परचेज करना है, सौ शेयर रिलायंस के परचेज करना है तो हज़ार रुपये का है, तो आपको ए, एक लाख रुपए चाहिए, तो एक लाख रुपए लेने के लिए आपको अपने बैंक से, बैंक के थ्रू ट्रांजैक्शन करके उस ब्रोकर के अकाउंट में डालने पड़ेंगे, तब जाके आप कोई शेयर खरीद सकते हैं। तो एग्जैक्टली इसके अंदर कौन-कौन पार्टिसिपेंट्स होते हैं, कौन-कौन इसको क्या होता क्या है एग्जैक्टली। जैसे इसके अंदर एफ I Is होते हैं जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर्स होते हैं, और एक म्यूचुअल फंड्स होते हैं। म्यूचुअल फंड्स वो लोग होते हैं जैसे कईयों को नॉलेज नहीं होती स्टॉक मार्केट की। अब जैसे फॉर एग्जांपल आपको नॉलेज नहीं है तो आप म्यूचुअल फंड के थ्रू भी स्टॉक मार्केट में पैसा लगा सकते हैं। तो स्टॉक वो क्या करते हैं, आपके धीरे धीरे स्टॉक खरीदते हैं, कैसा आप रिटर्न चाहते हैं, किस तरीके से, वो बहुत बड़े बड़े पोर्टफोलियो मैनेजर्स होते हैं, उस तरीके से आपके जो फंड होते हैं वो मैनेज किए जाते हैं। तीसरे होते हैं रिटेल ट्रेडर्स। रिटेल ट्रेडर्स या इन्वेस्टर्स वो लोग होते हैं जैसे हम लोग, जिनको थोड़ी बहुत नॉलेज होती है कि स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, ऐसे बाय होता है, ऐसे सेल होता है, इसके सॉफ्टवेयर पे ऐसे काम होता है। तो रिटेल ट्रेडर्स या इन्वेस्टर्स होते हैं। अब रिटेल ट्रेडर्स और इन्वेस्टर को मैं बाइफरकेट करके समझाऊँगा आपको कि जैसे जो इन्वेस्टर होते हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए सोचते हैं। आपने सोचा कि मैं रिलायंस को एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल के लिए खरीद के रख देता हूँ, वो हो गई आपकी इन्वेस्टमेंट हो गई। और ट्रेडर होता है जो ट्रेडर रोज के हिसाब से होता है। कुछ ट्रेडर्स होते हैं इंट्राडे होते हैं, वो उनके जैसे सुबह नौ बजे उन्होंने सवा नौ बजे खरीदा या बारह बजे खरीदा तो उनका सवा तीन बजे वो अपना सौदा ख़त्म करके चले आते हैं, चाहे प्रॉफिट हो या लॉस हो। कुछ होते हैं स्विंग ट्रेडर्स। स्विंग ट्रेडर्स वो लोग होते हैं जिनका एक रिव्यू होता है कि वो पंद्रह दिन, दस पंद्रह दिन के लिए वो स्टॉक को बाय करके रखेंगे और दस पंद्रह दिन के बाद उनको उनको ऐसा लगता है कि उनको दो तीन परसेंट या पाँच परसेंट या दस परसेंट का रिटर्न मिल जाएगा, तो वो उस सौदे को ख़त्म कर देंगे। फिर चौथे होता है आर्बिट्राइजर्स। आर्बिट्राइजर्स क्या होते हैं? आर्बिट्राइजर्स होते हैं जो शॉर्ट शॉर्ट प्रॉफिट कमाते हैं। उसका उसका जो भी होता है वो हम दो टाइप ऑफ बाजार होते हैं। जैसे मतलब स्टॉक मार्केट में एनएससी होता है, एक बीएसई होता है। तो एनएससी में बाय करके चलेंगे, बीएसई में सेल करके चलेंगे, जो उसका डिफरेंस होता है उसके थ्रू वो कमाते हैं। तो एनएससी या तो वो एनएससी में बाय करके चले और बीएसई में सेल करके चले। उसी तरीके से एनएससी में दो तीन और दो चीज़ें और होती है। एक होती है इक्विटी होती है, एक होता है फ्यूचर ऑप्शन। इक्विटी के अंदर होता है जैसे नॉर्मल आपको सौ शेयर बाय करने हैं, दो सौ शेयर बाय करना है, तीन सौ शेयर बाय करना है, तो आप प्रेफर करते हो कि आप इक्विटी में काम करोगे। दूसरा होता है फ्यूचर एंड ऑप्शन। फ्यूचर और ऑप्शन वो भी मैं उसको दो तरीके से आपको डिवाइड करके बताऊँगा कि किस तरीके से उसके अंदर काम होता है। जैसे अगर फ्यूचर की बात करें, फ्यूचर के अंदर होता है लॉट सिस्टम, एक लॉट डिसाइडेड होता है। जैसे अब फॉर एग्जांपल आईटीसी का है वो बारह सौ का लॉट है, या फिर आपका उसका अपना अशोक लेलैंड का है जैसे सात हज़ार का है। तो अलग अलग लॉट सिस्टम होते हैं, वो सेबी डिसाइड करता है, एनएससी डिसाइड करता है कि इसका लॉट इतने इतने का होगा। तो उसके अंदर रिस्क ज़्यादा होता है। उसके अंदर आपको जैसे इक्विटी में तो आपको पूरा पैसा देना पड़ता है, जैसे हमने लाख रुपए का शेयर खरीदा तो आपको पूरा लाख रुपए देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप फ्यूचर की बात करते हैं तो फ्यूचर के अंदर आपको अलग अलग तरीके से उसमें मार्जिन शीट होती है। अगर आप इंट्राडे मान के चले तो आपके जो टोटल वैल्यू का, जैसे अगर आठ लाख का है तो आपको उसका चार से पाँच परसेंट इंट्राडे में आपको लिमिट मिल जाती है, और अगर आप कैरी करना चाहते हो तो पंद्रह सौ पंद्रह परसेंट में। लेकिन उसके अंदर रिस्क फैक्टर बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि डेली बेसिस पे उसकी फ्लक्चुएशन होगी तो आपको M to M loss, M to M profit जरूर दिखाएगा। लेकिन इक्विटी के अंदर आपने एक शेयर ले लिया, जैसे सौ रुपये का ले लिया, तो आपका सौ की ही वैल्यू मानी जाएगी, लेकिन उसके अंदर आपका लॉस प्रॉफिट अलग अलग होता है। तो जैसे आपने लाख रुपए डाले तो आपको एक दिन पाँच हज़ार का फ़ायदा हो रहा है, अगले दिन सात हज़ार का नुकसान हो रहा है, तो वो आपके एक लाख से माइनस प्लस होता रहता है। लेकिन इक्विटी में ऐसा नहीं होता। दूसरा होता है, दूसरे में अब ऑप्शन की बात करेंगे। ऑप्शंस के अंदर क्या होता है कि अगर ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो ऑप्शंस के अंदर कॉल और पुट होता है। हम कॉल और पुट को कैसे बाइफरकेट करते हैं? जो कॉल होता है उसमें बाइंग करके चलते हैं और कॉल को सेल करके भी चल सकते हैं। पुट को हम बाय करके भी चल सकते हैं, सेल करके भी चल सकते हैं। तो जो कॉल होती है उसको बाइंग करके, मतलब इसका मतलब हम उस स्टॉक का, उस स्टॉक के अंदर तेजी देख रहे हैं, तो उसके अंदर हमारे को एक प्रीमियम, एक जो सेबी डिसाइड करती है, एनएसई डिसाइड करती है, एक प्रीमियम फिक्स करती है। चाहे जैसे आपने समझ लो, आप फॉर एग्जांपल आप बात करेंगे आप अपना सन फार्मा की, अगर आप सब सन फार्मा समझ रहे हैं कि इस एक्सपायरी वो छः सौ बीस रुपये हो जाएगा, तो इसके अंदर हर महीने एक्सपायरी डेट होती है, तो आप उस तरीके से काम करते हैं। जो हम ऑप्शन को दूसरे तरीके से भी मेजर करते हैं तो हम उसको कहते हैं इंश्योरेंस, या तो ऑप्शन बोलते हैं या इंश्योरेंस बोलते हैं। हम इंश्योरेंस भी बोल सकते हैं उसको, क्योंकि इंश्योरेंस में भी हम प्रीमियम देते हैं, उसके अंदर भी हम प्रीमियम देते हैं। तो जैसे कॉल की बात करें, अब आप समझ लो कि हमने सन फार्मा खरीदना है तो छः साढ़े छः सौ का टारगेट है, तो उसका जो प्रीमियम है 640 वाली कॉल का दो रुपये चल रहा है, तो आप उसका दो रुपये प्रीमियम करके दो इंटू बारह सौ करके आपका चौबीस सौ के हिसाब से आप पैसा जमा करा सकते हैं और उसके अंदर कर सकते हैं। अगर वो एक्सपायरी के दिन, जैसे अब हम जनवरी की बात करें तो 28 जनवरी की एक्सपायरी है, तो अगर हम बात 25 जनवरी की एक्सपायरी है और हमारा टारगेट है कि वो साढ़े छः सौ रुपये हो जाएगा, तो हमारे जो छः सौ चालीस वाली कॉल है वो हमारी लगभग दस रुपये बीस रुपये हो जाएगी, तो उस हिसाब से हमारे को फ़ायदा रहेगा। इसके अंदर मिनिमम इन्वेस्टमेंट होती है और मैक्सिमम प्रॉफिट होता है। उसी तरीके से हम कॉल सेल की बात करते हैं। कॉल सेल के अंदर हमारे को तब फ़ायदा होता है जब हमारे को प्रीमियम खाना होता है। जैसे आप समझ लो उसमें हम दो रुपये का प्रीमियम दे रहे हैं, उसमें हम दो रुपये प्रीमियम खा रहे हैं, तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है उसके अंदर। हम प्रीमियम खा रहे हैं, हमारे को प्रीमियम मिल रहा है, उसके अंदर मिनिमम हमारे को लॉस होगा और अनलिमिटेड प्रॉफिट होगा, जिसके अंदर कॉल के अंदर अगर हम बाय करके चलते हैं। अगर कॉल सेल करके चलते हैं तो हमारे को जो लॉसेज होंगे वो मैक्सिमम होंगे और प्रॉफिट होगा मिनिमम होगा। उसी तरीके से अगर हम दूसरे की बात करते हैं तो पुट ऑप्शन, पुट ऑप्शन में क्या होता है, हम पुट को बाय करके भी चल सकते हैं, सेल करके भी चल सकते हैं। जैसे पुट बाय है, पुट बाय मतलब उस स्टॉक को हम मंदा देख रहे हैं, हम उसके अंदर बेचना चाहते हैं, तो हमारे पास पैसा कम है तो हम उसकी पुट खरीद लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमारे को बायोकॉन का नज़र आ रहा है अभी जैसे हज़ार रुपये चल रहा है, फॉर एग्जांपल हमारे को नज़र आ रहा है वो नौ सौ अस्सी रुपये हो जाएगा, तो हम नौ सौ अस्सी की पुट खरीद लेंगे। तो अगर वो नौ सौ अस्सी आ जाएगा तो उसके बाद हमारे को फ़ायदा हो जाएगा। अगर उसकी प्रीमियम चार रुपये है और उसका हज़ार का लॉट है तो हमारे को चार हज़ार पे करके अनलिमिटेड प्रॉफिट मिल सकता है। या तो चार हज़ार ज़ीरो हो जाएंगे या अनलिमिटेड प्रॉफिट हो जाएगा। उसी तरीके से पुट की बात करें, पुट के अंदर हम क्या करते हैं, सेल करके चलते हैं, तो सेल के अंदर हमारे को प्रीमियम देना पड़ता है, उसके अंदर हमारे को अनलिमिटेड लॉस होता है, मिनिमम प्रॉफिट होता है। तो इसी तरीके से हम कर, कर सकते हैं। वैसे बेसिकली जो इंट्रोड्यूस हुआ था फ्यूचर ऑन ऑप्शन हेजिंग के लिए यूज़ किया गया था। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपका पोर्टफोलियो काफ़ी बड़ा सा है, जैसे एक करोड़, दो करोड़, दस करोड़ तक का है, तो आप उसके अंदर जैसे आपको लग रहा है कि कुछ टाइम तक बाजार मंदा है, तो अगर मंद, मंदे बाजार के वक्त आप क्या कर सकते हैं कि अपनी कॉल राइट करके चल सकते हैं, उसके अंदर रिस्क कम रहता है। जैसे हमने आपका जो स्टॉक है, जैसे अब सन फार्मा की बात करें, हज़ार का, अगर हज़ार का लॉट है तो अगर आप हज़ार स्टॉक खरीद लेते हैं तो उसके अंदर अगर आपको सेल करके चलना है तो आप किस तरीके से सेल करके चलेंगे, आप क्या करेंगे उसकी कॉल बेच के चलेंगे, ताकि आपको रोजाना कुछ ना कुछ हर महीने आपको पाँच दस रुपए का प्रीमियम मिलता रहे। आपके पास इक्विटी पोर्टफोलियो में पड़ी है, उसकी जगह हेज करके चल सकते हैं। तो यही एग्जैक्टली जो स्टॉक मार्केट क्या चीज़ है ये मैं आपको पूरे तरीके से एक्सप्लेन किया है इस पूरे दायरे में।